Hello Friends, स्वागत है आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल जिसका नाम है Vikas31Tech। तो फ्रेंड्स, अगर आप एक शॉर्ट्स क्रिएटर हैं, यूट्यूब पर आपका शॉर्ट्स का चैनल है, चाहे किसी भी कैटेगरी का हो, और आपने अपने शॉर्ट्स के चैनल के ऊपर 100, 200, 300 वीडियो डाल दी हैं और अब आप परेशान हो गए हैं कि मैं अपनी कैटेगरी से रिलेटेड टॉपिक्स कहाँ से लेके आऊँ, कहाँ से उन पर वीडियो बनाऊँ और यूट्यूब पर डालूँ। लेकिन फ्रेंड्स, अब आपको बिल्कुल भी परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि आपको अपनी शॉर्ट्स वीडियो के लिए आपकी कैटेगरी से रिलेटेड अनलिमिटेड टॉपिक्स कहाँ से मिलेंगे। जी हाँ दोस्तों, अनलिमिटेड टॉपिक्स आपको यहाँ से मिलेंगे, जिससे आपके पास कंटेंट की बिल्कुल भी कमी नहीं होगी। तो वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंफॉर्मेटिव है, तो वीडियो को शुरू से लेके लास्ट तक ज़रूर देखना, तभी आपको अच्छे से समझ में आएगा। अब वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं, पहली बार मेरे चैनल के ऊपर आए हैं, तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके उसे ऑल पे सेट कर लें, जिससे आपको मेरी आने वाली हर एक नई वीडियो की अपडेट सबसे पहले मिले। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं।
तो फ्रेंड्स, मैं आपको चार ऐसे तरीके बताने जा रहा हूं जिससे आपको अपने YouTube shorts बनाने के लिए जहां से आपको अनलिमिटेड टॉपिक्स मिलेंगे, आपको कंटेंट भर भर के मिलेगा। उसमें सबसे पहले नंबर पे है गूगल। गूगल पे हम आएंगे, गूगल डॉट कॉम खोलेंगे और यहाँ पे आप अपने जो भी आपका टॉपिक है उससे रिलेटेड आप यहाँ पे सर्च करेंगे। ठीक है, जो भी आप जिस कैटेगरी का चैनल है उससे रिलेटेड कोई भी वर्ड अगर आप यहाँ पे डालेंगे तो यहाँ पे आपको सारे जवाब मिलते हैं। जैसे मैं यहाँ पे मान लीजिए कुकिंग का चैनल है और मैं यहाँ पे डाल देता हूँ कि पालक पनीर कैसे बनाएं। मैं आपको बताता हूँ कि आपको टॉपिक कैसे मिलेंगे। जैसे मान लीजिए आपने इस पे ऑलरेडी वीडियो बना रखी है कि पालक पनीर कैसे बनाएं, लेकिन फिर भी आपने इस टॉपिक को यहाँ पे सर्च किया तो यहाँ पे आप स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पे नीचे आप यहाँ पे देख सकते हैं पीपल आल्सो आस्क, यहाँ पे आ गया कि लोग और क्या पूछना चाहते हैं कि पालक पनीर से क्या होता है, पालक पनीर का स्वाद कैसा लगता है, क्या आप पालक पनीर को फ्रिज कर सकते हैं, पनीर में क्या-क्या मिलाया जाता है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको चार टॉपिक मिल गए। इन चार टॉपिक्स पे आप वीडियो बना सकते हैं, अपने YouTube shorts बना सकते हैं अपने चैनल के लिए, अपनी कैटेगरी के ही मिल गए आपको। इसी तरीके से आप यहाँ पे कोई और टॉपिक लिखेंगे तो उस हिसाब से आपको यहाँ पे पीपल आल्सो आस्क वाले सेक्शन में आपको यहाँ पे काफ़ी सारे टॉपिक्स मिल जाएंगे। इसी तरीके से आपका किसी भी कैटेगरी का शॉर्ट्स का चैनल है तो यहाँ पे आपको जो भी आप यहाँ पे टॉपिक डालेंगे, जो भी वर्ड लिखेंगे उससे रिलेटेड आपको यहाँ पे क्वेश्चंस मिल जाएंगे और उनका आंसर भी मिल जाएगा। जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं, पहला क्वेश्चन है पालक पनीर से क्या होता है, तो मैं इस एरो पे क्लिक करूंगा तो यहाँ पे आपको इसके आंसर भी मिल जाएंगे। तो यहाँ से आप इसे और अच्छे से समझा सकते हैं अपनी ऑडियंस को।
बता सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से सबसे पहला तरीका तो ये हो गया कि गूगल से आपको अनलिमिटेड टॉपिक्स मिल सकते हैं अपने youtube shorts के लिए, जहां पे आपको भर भर के कंटेंट देखने को मिलेगा, कंटेंट की बिल्कुल भी कमी नहीं होगी। अब जो दूसरा तरीका है वो है फेसबुक का। फेसबुक पे हम आ गए और फेसबुक ग्रुप्स का वो तरीका है। जैसे यहाँ पे सर्च, फेसबुक में मैंने सर्च किया, कुकिंग का ही मैं चैनल ले लेता हूँ, ठीक है। एक कैटेगरी को आपको डिफाइन कर देता हूँ। यहाँ पे मैंने कुकिंग लिखा और एंटर कर दिया। उसके बाद यहाँ पे काफ़ी सारे ऑप्शन आपके सामने हैं, ऑल पोस्ट, पीपल्स, फोटोज, ठीक है। यहाँ पे हमें ग्रुप्स का लास्ट में सेकंड लास्ट ऑप्शन मिलेगा, हमें इस पर क्लिक करना है और आप देख सकते हैं आपकी कैटेगरी से रिलेटेड ये सारे ग्रुप्स हैं कुकिंग के। तो आपको सिंपल इन सब ग्रुप्स को ज्वाइन कर लेना है। यहाँ से भी आपको बहुत सारे कंटेंट आइडिया मिलेंगे, बहुत सारा कंटेंट आपको यहाँ पे मिलेगा, बहुत सारे टॉपिक्स आपके यहाँ पे आपको फाइंड आउट हो जाएंगे, आपको मिल जाएंगे, जिसपे आप भर भर के व्यूज़ भी ला सकते हैं, अच्छी अच्छी वीडियोस बना के, शॉर्ट्स बना के आपको यहाँ पे आइडियाज़ मिल जाएंगे किन किन तरीके के आप शॉर्ट्स बना सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पे आपको कंटेंट भी काफ़ी ज़्यादा मिलेगा, ठीक है। इन सारे ग्रुप्स को आपको ज्वाइन कर लेना है। अब बात करते हैं थर्ड तरीके के बारे में। तो YouTube के ऊपर आपको आ जाना है youtube.com और यहाँ पे आपको अपनी कैटेगरी से रिलेटेड चैनल्स को सर्च करना है जो शॉर्ट्स वीडियो बनाते हैं या चैनल भी हैं। तो यहाँ पे मैं जैसे कुकिंग का चल रहा है तो मैं कुकिंग वीडियोस यहाँ पे लिख देता हूँ, ठीक है। यहाँ पे कुकिंग वीडियोस आप देख सकते हैं कितनी सारी आ गई। और भी यहाँ पे हम लिख सकते हैं कुकिंग शॉर्ट्स, ठीक है। हम कुकिंग शॉर्ट्स यहाँ पे लिखेंगे तो ये आप देख सकते हैं कितनी सारी शॉर्ट वीडियो आपके सामने आ गई। तो इस तरीके से आपको अपने कुकिंग के चैनल वाले, यहाँ पे मैं लिखता हूँ कुकिंग चैनल्स, तो यहाँ पे आपकी कुकिंग चैनल से रिलेटेड जो आपकी कैटेगरी है उससे रिलेटेड सारे चैनल आ जाएंगे। और यहाँ पे आप फिल्टर कर सकते हैं, फिल्टर करके आपको सिर्फ चैनल चाहिए तो आपकी जो भी कैटेगरी है वो कैटेगरी आप यहाँ से फाइंड आउट कर सकते हैं। जैसे आप टेक का बनाते हैं शॉर्ट्स तो यहाँ पे टेक लिख सकते हैं, गेमिंग का है तो गेमिंग, गेमिंग चैनल लिख सकते हैं। वो कैटेगरी आपको सर्च कर लेनी है और उनको सबको सब्सक्राइब कर लेना है, उनको फॉलो कर लेना है। उनकी वीडियो से भी आपको एक वीडियो, बड़ी वीडियो से ही आपको तीन चार शॉर्ट्स मिल जाएंगे, आइडियाज़ मिल जाएंगे कि आप किस तरीके से क्रिएट कर सकते हैं अपने। तो यहाँ से भी आपको यूट्यूब से भी आपको अपनी कैटेगरी के शॉर्ट्स बनाने के लिए आइडियाज़ मिल सकते हैं, अनलिमिटेड टॉपिक्स मिल सकते हैं। यहाँ से भी आप अनलिमिटेड टॉपिक्स को यूज़ करके अपनी वीडियोस को बना सकते हैं। तो ये तीसरा तरीका हो गया। अब फोर्थ तरीके की बात करते हैं। तो आपको क्या करना है, ऑनलाइन जो न्यूज़पेपर्स हैं वो आपको पढ़ने हैं। डेली एक घंटा आप सुबह ऑनलाइन न्यूज़पेपर्स पढ़ें, वहाँ पे भी आपको हर तरह की खबर मिल जाएगी, जैसा भी आपका जिस कैटेगरी से रिलेटेड है, ठीक है, वो सारी आपको मिल जाएगी। जैसे आज तक डॉट इन है, इसके अलावा हिंदुस्तान टाइम्स आप पढ़ सकते हैं और उसके अलावा आप अमर उजाला भी, इस तरह के ऑनलाइन न्यूज़पेपर आप पढ़ सकते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं आपको हर तरीके की न्यूज़ यहाँ पे देखने को मिल जाएगी। तो इससे भी आपको काफ़ी ज़्यादा आइडिया मिलेगा, काफ़ी ज़्यादा कंटेंट बनाने के लिए आपको टॉपिक्स मिलेंगे। तो ये चार चीज़ें हैं, चार जगह हैं जहाँ से आप अनलिमिटेड टॉपिक्स अपनी वीडियोस के लिए फाइंड आउट कर सकते हैं। ठीक है, आपको आइडिया भी मिलेगा और कंटेंट की भी कमी नहीं होगी।
तो फ्रेंड्स, अब आपको पता लग गया होगा कि इन चार तरीकों की हेल्प से आप अपने YouTube shorts channel के लिए, चाहे आपकी कोई सी भी कैटेगरी हो, उसके लिए आप अनलिमिटेड टॉपिक्स फाइंड आउट कर सकते हैं और उनके ऊपर आप वीडियो बना सकते हैं। आपको अनलिमिटेड आइडियाज़ यहाँ से मिल जाएंगे। अगर फिर भी वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन है, कोई क्वेरी है आपके माइंड में, तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, पसंद आई हो, तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। Thank you.